हेलो एवरीवन, हैप्पी gardening. तो देखिए शाम के साढ़े पाँच बज रहे हैं और धूप भी काफ़ी तेज़ है, क्योंकि गर्मियाँ जो है देखिए वो काफ़ी देर तक धूप रहती है। और आज मैं छः सात दिन बाद अपने प्लांट्स देख रही हूँ, क्योंकि मैं मम्मी के यहाँ गई हुई थी तो पौधों में तो वाटरिंग मेरे हस्बैंड जी ने की है, लेकिन देखिए कितनी सारी जो ग्रोथ, बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है। ये मैंने सीड्स जो है नहीं लगाए थे, ना ही मैंने इनको कहा कि तुम उग जाओ इन्हें, लेकिन मिट्टी में मिक्स हो रहे हैं धतूरे के कुछ सीड्स। कुछ क्या पता नहीं कितने सारे होंगे जो हर जगह पे मुझको हर पॉट में धतूरे के प्लांट्स उगे हुए हैं। और इसमें मनी प्लांट्स ग्रो हो रहा है। मैंने इसको इसमें कुछ स्टेम्स डाली थी छोटी छोटी सी, तोड़ करके मिट्टी में दबा दी थी, तो सर्दियों में वो ग्रो नहीं की थी। हल्की हल्की सी जड़ पकड़ ली होगी सर्दियों में, लेकिन अब मुझको उसमें ग्रोथ तेज़ी से दिख रही है। तो ये जो प्लांट्स देखे धतूरे के, मैंने कुछ दिन बाद अब देखे तो काफ़ी बड़े हो गए। और जब मैंने देखे थे तब तो बहुत छोटे छोटे से थे और कम भी थे, और अब तेज़ी से निकलते जा रहे हैं और भी निकल रहे हैं देखो। और जो पहले निकले हुए थे वो तो बड़े बड़े हो गए हैं। तो मैं आज इनको सारे हटा दूँगी, कुछ ही प्लांट्स मैं आपको दिखा पाऊँगी क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, थोड़ी बातें भी करनी है। तो देखिए मैं साढ़े पाँच बजे ही लग गई हूँ धूप में ही कि थोड़ा काम हो जाए, क्योंकि जब इतने दिन हो जाते हैं अपने जो है प्लांट्स पर काम किए हुए तो लगता है कि बहुत सारा काम रह गया है। बंदर ने भी काफ़ी नुकसान किया हुआ है। देखो मैंने कितने सारे प्लांट हाथ से ही निकाल दिए हैं, क्योंकि मिट्टी में तो नमी बनी हुई है तो आराम से निकल रहे हैं प्लांट्स। सारे प्लांट्स हटाऊंगी क्योंकि ये सब एनर्जीज की लेते रहेंगे, वरना money plant भी लगा हुआ है इसमें और भी कुछ प्लांट लगे हुए हैं। काफ़ी बड़ा ये कैन है जिसमें मिट्टी काफ़ी सारी है, और इसमें अगर जो मैं सिर्फ money plant ही रखूँ तो money plant बड़े बड़े पत्तों की और घनी हो जाएगी, क्योंकि मैं ग्रोथ देख रही हूँ कि money plant की बहुत अच्छे से हो रही है। छोटी छोटी स्टेम्स डाली थी सर्दियों में मैंने इसमें, और अब वो ग्रो कर रही है बहुत अच्छे से। कुछ लंबी स्टेम्स थी जो दो तीन, वो ऐसी ही थी बिना पत्तियों वाली सूखी सी, वो भी मैंने इसमें ही लगा दी थी, उनमें भी पत्तियाँ निकलने लगी हैं। और ये देखिए ये मैंने इसमें कोलियस की भी छोटी सी कटिंग ऐसे ही लगा दी थी, ये भी हो गई है। देखिए बहुत सारे प्लांट्स हो रहे हैं धतूरे के, निकाल रही हूँ ताकि जो इसमें प्लांट है money plant और ये दूसरा प्लांट भी है, इसका नाम आप बताइए, जो जिसकी पत्तियों पर बहुत अच्छा सा डिज़ाइन है उसका नाम आप बताइए, तो ये अच्छे से ग्रो कर सकें। तो ये एक तरीके से ये घास है, एक तरीके से ये धतूरा इसमें घास का काम कर रहा था, जल्दी जल्दी बड़ा होता जा रहा था और सारी एनर्जी लेता जा रहा था। इसको इतना सारा मैंने निकाल दिया है। अब जो भी उसमें प्लांट हैं वो अच्छे से ग्रो करेंगे।
और दिखाती हूँ मैं आपको कि मैंने ये इस और भी देखिए दूसरे पॉट में भी साइडों में काफ़ी सारे हैं इस तरीके से ग्रो होते हैं ये छोटे छोटे से नुकीले से। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर पॉली बैग में मैंने सारे में गेंदा लगाया हुआ था कि मैं इनको अलग पॉट में शिफ्ट कर दूँगी। वैसे भी गेंदे का सीज़न तो जा रहा है, देखिए कैसा हो गया है। कुछ बंदर ने उखाड़ दिए थे तो मैंने सोचा चलो कोई नहीं, मैंने इन पर ध्यान ही नहीं दिया, लेकिन धतूरे ने इन पर कब्जा कर लिया। धतूरे का प्लांट देखिए कलियाँ भी आ रही हैं और फूल खिल जाता है रात में, वाइट कलर का बड़ा बड़ा, काफ़ी सारी जगह खिलते रहते हैं फ्लावर्स और मैं रोज़ उखाड़ती रहती हूँ इनको, फ्लावर्स देखने के बाद <laughs> उखाड़ देती हूँ, लेकिन अब नहीं मैं होने दूँगी इनको। देखो सारे निकाल दूँगी आज मैं। ये देखिए कितने बड़े बड़े, इसमें भी कली आ रही है और फूल खिल जाता है दो तीन दिन में ही। यहाँ पर भी देख सकते हैं आप, सब जगह लगा हुआ है यहाँ पर भी। और प्लांट्स तो सब छोटे रह जाते हैं, लेकिन ये जो है बड़े निकल जाते हैं, लंबे हो जाते हैं निकल कर, पता भी नहीं चलता कब ये ग्रो हो गए और कब इतने बड़े हो जाते हैं। देखो कितने सारे मैंने निकाल भी दिए हैं। तो यहाँ पर money plant और ये वाला प्लांट, इसका नाम आपको बताना होगा। कितना सुंदर इसकी पत्तियाँ होती हैं। मैंने यहाँ से काटा था ये फरवरी के महीने में, इसमें से भी बीच में से प्लांट निकल गया और साइडों में से भी काफ़ी सारे प्लांट्स निकल गए हैं। देखिए कितनी सुंदर इसकी पत्तियाँ हैं, बहुत ही सुंदर कलर है और सॉफ्ट सॉफ्ट सी इसकी पत्तियाँ हैं। मैं एक प्लांट ले करके इसमें दूसरे पॉट में लगा दूँगी। एक मैंने लगा भी रखा है, वो उधर रखा है बालकनी में। फ़िलहाल तो मैं यहीं पर काम कर रही हूँ, उधर बहुत तेज़ धूप लग रही है सामने से, इधर तो मैं साइड में बैठी हुई हूँ कुछ धूप छाँव सी में। देखिए फिर साढ़े पाँच बजे भी इतनी तेज़ धूप रहती है बहुत ज़्यादा, और भी काम करने होते हैं। फिर शाम में मैंने सोचा चलो इस वक्त कर लेती हूँ। देखो ये सूखी चाय पत्ती है जो वेस्ट हो जाती है चाय पत्ती, हमारी चाय से निकलती है, वो धो करके मैं सुखा लेती हूँ। वो इसमें डाली थी मैंने, कई बार डाली और उसका रिज़ल्ट मुझको मिला। देखिए कितनी बड़ी बड़ी पत्तियाँ और कितनी कलरफुल पत्तियाँ इसमें निकल कर आई हैं। और बारिश भी आई थी परसों शायद, बता रहे थे मेरे हस्बैंड कि और छींटे छींटे से पड़े हुए हैं पत्तियों पर, मिट्टी के दिखाई दे रहे हैं। तो ये money plant इसमें बहुत अच्छे से ग्रो करेगी। सारी खरपतवार मैंने निकाल दी है इसमें से। अब इसको सांस मिलेगा, ऑक्सीजन मिलेगी अच्छे से इनको। जिस तरीके से हम लेते हैं ऑक्सीजन, इनको भी अपने हिसाब से ऑक्सीजन चाहिए। वैसे ही हमको ऑक्सीजन हर वक्त देते रहते हैं, इनके बिना तो हम जी नहीं सकते। और कई दिनों बाद अपने पौधों को देखा है तो मन कर रहा है कि मैं बहुत सारा काम करूँ गार्डन में आज, लेकिन जितना हो पाएगा बस वही करूँगी मैं। कई दिन बाद देख रही हूँ तो ऐसा लग रहा है पता नहीं कितने दिन बाद मिल रही हूँ, क्योंकि हम जब जिस चीज़ को हम सुबह शाम दोपहर हर वक्त देखते हैं और उसको छः सात दिन में देखें तो लगता ही है कि काफ़ी दिन हो गए देखे हुए।
ये देखिए, इस कैन में लगा हुआ काफ़ी बड़ा कैन है और काफ़ी सारी इसमें मिट्टी है तो money plant इसमें बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। और बीच में ये प्लांट्स जो है मैं ज़्यादा नहीं रखूँगी, इसमें से निकाल दूँगी, वरना ये भी अपना कब्जा कर लेगा पूरे कैन पर। और देखिए money plant की पत्ती कितने अच्छे से निकल रही है तेज़ी से। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।